हेलो गाइस आज आप जो मेरे हाथ में फ़ोन देख रहे हैं हो रियलमी की तरफ से आने वाला रियलमी का इट फोन है अगर मैं इसके कैमरे की बात करूँ तो इसके अंदर चार कैमरे मिलते हैं आपको जिसमें आपको प्राइमरी कैमर साथ का 64 मेगा पिक्सल का अगर मैं इसके macro camera की बात करूँ तो आपको मिलते है art का और depth camera भी इसमें आपको art का मिलेगा और ultra wide आपको 2 mega pixel का camera मिलेगा और अगर मैं बात करूँ इसके display की तो आपको इसके अंदर आपको full HD super amoled display मिलती है जो की 1000 nix की peak brightness के साथ आती है जो HDR10 support करती है और अगर मैं इसके front camera की बात करूँ तो आपको इसके अंदर 16 mega pixel का front camera मिल जाता है जो की capable है 120 fps की video recording करने के अंदर और इसका जो rear camera है ये भी 120 fps support करता है अगर मैं इसके अंदर बैटरी की बात करूँ तो इसके अंदर आपको battery जो मिलती है 5000 image की battery मिलती है और इसके जो charging है charging आपके इसके अंदर 30 watt की fast charging ये phone support करता है और अगर मैं बात करूँ इसके अंदर जो processor आता है इसके अंदर जो processor मिलता है आपको media tech की तरब से आपको G95 processor support मिलता है जो की आपका media tech का बहुत ही अच्छा processor है और इसके अंदर जो ये processor speed निकाल के देता है आपको वो निकाल के देता है आपको ये quad core processor है और इसके अंदर जो 2 core है वो निकाल के देती है आपको 2.05 GHz की speed और जो बची हुई आपकी core है वो निकाल के देती है आपको 2.2 GHz की speed अगर मैं बात करूँ इस phone के अंदर जो storage मिलता है आपको वो 64GB का storage मिलता है और यह जो मेरे हाथ में आप variant देख रहे हैं यह 4GB और 64GB वाला variant है 4GB RAM और 64GB आपको memory मिलेगी और इसके अंदर जो memory है वो latest की अगर मैं बात करूँ तो UFS 3.1 है बट जो इसके अंदर जो memory है वो है UFS 2.1 storage आपको देखने को मिलता है इसके अंदर और यह phone आपको sale के अंदर 12,000 रुपे तक कभी मिल सकता है अगर वीडियो अब आई अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करना, share करना और मेरे चैनल को subscribe करना